नमस्कार, हमारा नाम है समरीन और आपने देखना शुरू कर दिया है Live Cities. देखिए, बिहार में पिछले कई दिनों से कई पुल गिरे हैं। आपको मालूम है कि अब इसको लेकर नीतीश सरकार भी निशाने पर आ गई है और केंद्र की डबल इंजन सरकार से भी अब प्रश्न पूछे जा रहे हैं। देखिए, आपको बता दें कि इस मामले में ताजा अपडेट ये है कि अब ये मामला Supreme Court जा पहुंचा है और वहां पर याचिकाकर्ता ने Supreme Court के सामने कई गुहार भी लगाई है। क्या कुछ कहा है, आज हम इसी मुद्दे पर तफसील से बातचीत करेंगे। तो इस मुद्दे पर तफसील से बातचीत करने के लिए हमारे साथ पटना हाई कोर्ट के जाने माने एडवोकेट देव प्रकाश जी हैं। सबसे पहले बहुत शुक्रिया बातचीत जी।
जी धन्यवाद।
सबसे पहले तो वकील साहब, हम आपसे ये समझना चाहेंगे कि ये पूरा मामला कैसे कैसे Supreme Court पहुंचा।
देखिए, जब वो अगवानी डुमरी अगवानी सुल्तान सुल्तानगंज वाला पुल गिरा था, शायद महीना दो महीना पहले गिरा था वो पुल, उस समय हमने एक बाइट दिया था आप ही के चैनल पर, और हमने उस समय कहा था कि ये तो पहला गिरा है, कई एक पुल गिरेगा अभी।
हम्म। जी। हम्म। अच्छा, बड़ी भविष्यवाणी की थी आपने?
हाँ, मैंने उसमें कहा था ये बात।
जी।
किस लिए कहा था? कोई भविष्यवाणी तो हम नहीं कर सकते।
जी।
कंट्रैक्टर्स के केस हमारे पास आते हैं और अभी आज भी मैंने न्यूज़पेपर में देखा कंट्रैक्टर पर कार्रवाई की जाएगी।
हम्म। हम्म।
वर्चुअली कंट्रैक्टर दोषी, कुछ कंट्रैक्टर में जिस ढंग के लोग अभी आ गए हैं और जैस जो समा है, जो बना हुआ है मार्केट, उसमें वैसे ही लोग आ भी सकते हैं। तो कंट्रैक्टर तो स्वयं पीड़ित जात, वो बेचारा स्वयं पीड़ित है। स्थिति ये हो गई है कि कंट्रैक्टर सिक्योरिटी डिपॉजिट निकालने के लिए जाता है काम करने के बाद, तो वो निकलने में उसको घूस देना पड़ रहा है।
हम्म।
स्थिति यहाँ इतने नहीं है।
हम्म।
अगर किसी कंट्रैक्टर का पेमेंट रुकता है और वो हाई कोर्ट जाएगा तो वहां से भी नहीं होगा पेमेंट, वो वहां से कंट्रैक्ट ट्रिब्यूनल भेज दीजिएगा, छह साल लगेगा कि दस साल लगेगा कि पच्चीस साल लगेगा, मिलेगा कि नहीं मिलेगा, वो किले के पास खर्चा करते बेचारा वो मर जाता है।
हम्म। जी। हम्म।
ऐसी स्थिति भी है। वहीं पर एक दूसरा वर्ग का कंट्रैक्टर है जो क्रिमिनल माइंडेड है, वो अपने क्राइम से या क्रिमिनल में जो भी एक्टिविटी है वो करके निकालता है।
हम्म। जी।
जब इस सिस्टम से बन के ब्रिज बनेगा
हम्म।
तो ब्रिज कैसा बनेगा?
बिल्कुल, बिल्कुल जी।
ब्रिज की जो हालत है, ब्रिज में जो उसका जो स्टैंडर्ड है, जो लोहा का, गाटर का, जो भी स्पेसिफिकेशन है, उसको स्ट्रिक्टली फॉलो नहीं किया जा रहा है।
हम्म। जो भी मटेरियल यूज हुए हैं, जी।
और फॉलो नहीं किया जा रहा है, उसका गिरना तो तय है ही।
इसके अलावा रख रखाव की भी एक बात होती है।
हम्म।
ब्रिज के हेल्थ चेकअप करने सिस्टम बनना चाहिए, क्वालिटी कंट्रोल सिस्टम बनना सबसे बड़ी बात एक होना चाहिए।
हम्म।
जब नीतीश कुमार जी गवर्नमेंट में आए थे 2005 में, शायद राजकुमार सिंह साहब उस समय कहीं थे वो किसी विभाग में, पहला ऑफिसर थे जिन्होंने कहा कि कंट्रैक्टर का ऑफिसर से इंटरफेस होने ही नहीं देना।
हम्म।
सारा पेमेंट उस समय उन्होंने ऑनलाइन किया था और सीधे अकाउंट में कंट्रैक्टर को पेमेंट जाता था।
जी।
कंट्रैक्ट सिस्टम को बेसिकली हमने भी पढ़ा है।
हम्म, हम्म।
कंट्रैक्ट जब भी कोई बनता है, कुछ प्रोजेक्ट बनता है, तो प्रोजेक्ट में एक बनता है कितने का एस्टिमेशन उसका होता है।
हम्म। बिल्कुल, जी, जी, जी।
अगर कंट्रैक्ट सौ रुपया का है तो एक सौ दस रुपया, एक सौ बीस रुपया रख दिया जाता है कि कंट्रैक्टर से मार्जिन होगा, इतना का काम होगा।
हम्म।
लेकिन अब दिक्कत यह है कि जो सौ रुपये का सामान है उसकी एल वन होने के लिए एट्टी रुपीज़, फिफ्टी रुपीज़।
हम्म।
अब एक बार हम किसी जगह के कंट्रैक्ट देख रहे थे, बाहर में मटन का रेट सात सौ या एक हज़ार रुपये किलो है और आर्मी में कहीं पर हुआ था उस टेंडर, तो टेंडर हुआ था तीन सौ रुपये किलो पर।
जी। हम्म।
अब तीन सौ रुपये टेंडर में क्या कौन सा मटन सप्लाई करेगा वो?
हम्म, तीन सौ का टेंडर, जी। हम्म।
या तो कम करेगा या कुछ और करेगा, सीधा सीधी घपला है।
जी, जी। हम्म।
इस ढंग की बातें कंट्रैक्ट में भी आंख मूंद के चल रही हैं, कोई देखने वाला कहीं पर भी नहीं है।
हम्म।
इसको थॉरोली कहा जाए, this is a outcome of misgovernance, whether it is on the state government level और the central at the central government level, दोनों जगह मिस गवर्नेंस है।
hmm. जी, जी, जी। हम्म।
कंट्रैक्ट सिस्टम दिनानुदिन अवनति की ओर ही जा रही है।
हम्म।
जो पहले आज से तीस पच्चीस पच्चीस तीस साल पहले कंट्रैक्टर थे, उस लेवल स्टैंडर्ड के कंट्रैक्टर भी अब ना रह गए।
हम्म।
अब कंट्रैक्ट में वही लोग सर्वाइव करेगा जिसको नियम कानून से कोई वास्ता नहीं है, क्राइम करने से कोई उसको गुरेज नहीं है, संकोच नहीं है, वही कंट्रैक्ट कर सकता है।
हम्म। जी। हम्म।
लेकिन
जिसको नियम कानून से वास्ता नहीं है और जिसको क्राइम करने से कोई गुरेज नहीं है।
वास्ता नहीं, कोई कोई गुरेज नहीं है, वही
बड़ी बात कह दी है आपने जी।
कंट्रैक्ट में कुछ वही लोग हैं।
हम्म।
और जो कंट्रैक्ट मॉनिटरिंग संचालन करने में जो लोग हैं, जो ऑफिसर्स हैं, जो इंजीनियर्स हैं, उसमें 90% लोग वही हैं जिनके घर बराबर देखिएगा रेड होता है तो कुछ ना कुछ बराबर चीज पकड़ाता है, सीवर वो सीवरेज पाइप से रुपया निकलता है और क्या निकलता है।
हम्म, हम्म। हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल, जी, जी। हम्म, हम्म।
इस इतना के बावजूद भी रुक नहीं रहा है ये चीज।
बिल्कुल।
इस पर गंभीरता से सरकार को सोचना होगा।
हम्म। देखिए, अब मामला Supreme Court जा पहुंचा है वकील साहब, हम आपसे ये भी जानना चाहेंगे कि उस याचिका को भी आपने पढ़ लिया है, याचिकाकर्ता ने क्या कुछ कहा है उस याचिका में?
वो तो हम बता देते हैं, Supreme Court जाएगा और हाई कोर्ट ही जाएगा तो क्या हो जाएगा, ढाक के तीन पात होगा। पटना अगवानी डुमरिया वाला अगवानी सुल्तान केस तो पटना हाई कोर्ट गया ही था, ऑर्डर भी हुआ था, अंडरटेकिंग भी एमडी ने दिया था, हुआ क्या?
हम्म।
कुछ कुछ बेह, कुछ बेहतरी हुई उससे, कोई इम्प्रूवमेंट हुआ?
कुछ भी नहीं।
बिल्कुल जी।
चूंकि जुडिशियरी क्या करेगी कॉन्ट्रैक्ट सिस्टम में ब्रिज बनाने में, ये तो गवर्नेंस की चीज़ है।
हम्म। हम्म।
जुडिशियरी एक दूर में खड़ा न्याय जुडिशियरी यही करेगी, किसी के ऊपर आप चार्ज लगाएंगे और चार्ज किस पर लगेगा वो भी आपको पता है।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल जी।
कंट्रैक्टर सबसे रिसीविंग एंड पर है, उसको पकड़ के सबको डाल देगा। वो बेचारा ऑलरेडी पैसा फंसा हुआ है या जिस कंट्रैक्टर का काम हुआ होगा उसका सिक्योरिटी डिपॉजिट रुक जाएगा, उसका पेमेंट रुक जाएगा, तो जो भी बेचारा काम है वो भी काम नहीं कर पाएगा, कितने का बिजनेस व्यापार बंद हो जाएगा।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
सबसे बड़ी बात है कि सिस्टम को सही किया जाए, अच्छे कंट्रैक्टर आवें, टेक्निकल रूप से सही तरीके से काम करें, साथ साथ टाइम पर पेमेंट करें, टाइम पर भुगतान करें और और जो भी लोग इसमें क्राइम कर रहे हैं, जो किकबैक सिस्टम में चल रहे हैं, उनको पकड़ धकड़ करने का सिस्टम आजकल आजकल डिजिटल सिस्टम आ गया।
हम्म। जी जी जी। हम्म हम्म।
नया जो कानून आया है भारतीय न्याय संहिता, उसमें इसको ऑर्गेनाइज क्राइम में डाल दिया गया है।
हम्म। ऑर्गेनाइज क्राइम में डाल दिया गया है इसको।
जी, उसको सेक्शन वन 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 जो एक सौ ग्यारह है, उसमें यह भी कहा हम हथकड़ी भी लगाएंगे उस केस में, हथकड़ी भी लगाएंगे।
जी जी। हथकड़ी भी लगाएंगे।
तो इन बातों को बखूबी पालन हो, जो पब्लिक के फंड से जो चीज़ बनती हैं, एक तो एस्टिमेशन भी सही हो, एल वन को ऐसे ना पालन किया जाए कि एल वन सौ रुपये की चीज़ को नब्बे रुपये में अगर कंट्रैक्ट देंगे और फिर ऊपर से मार्जिन सेटअप करेंगे तो कंट्रैक्ट में काम कितने पैसे का होगा।
जी। हम्म। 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 जी। हम्म। हम्म। बिल्कुल।
कंट्रैक्ट में रख रखाव नहीं होता है, क्वालिटी कंट्रोल नहीं होता है, उसका जो क्वालिटी कंट्रोल का मॉनिटरिंग है वो नहीं होता है।
हम्म। वो नहीं होता है जी।
अगर होता भी है तो वो जो लोग हैं वो कैसे करते हैं और कैसे क्या क्या लेके करते हैं सब पता है लोगों को।
हम्म। हम्म।
उन चीज़ों को एक गंभीरता से बैठ के विचार, अच्छे लोग देश में भरे हुए हैं, बैठ के विचार करेंगे इसको नलीफाई हम कैसे करें।
हम्म। जी। हम्म।
वो नलीफाई हो सकता है, ऐसा नहीं कि नहीं नलीफाई हो सकता है, नलीफाई हो सकता है अगर क्वालिटी सिस्टम सही हो जाए और रख रखाव, दोनों बात हम बोल रहे हैं कि ब्रिज का रख रखाव भी, एक ब्रिटिश एरा का ब्रिज भी गिरा है तो, तो ये सरकार नहीं बनाई है ना, तो ब्रिज का रख रखाव जो होना चाहिए वह भी नहीं हो रहा है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल जी जी जी। हम्म। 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 हम्म।
यह जो आपने याचिका की बात की, याचिका उन्होंने कहा है कि बिहार में अड़सठ हजार आठ सौ स्क्वायर मीटर फ्लड अगर पूरा एरिया बिहार का क्षेत्रफल है तो उसका जो 73.06 परसेंट जो है वो फ्लड हिट एरिया है।
हम्म। जी। बिल्कुल। हम्म।
अब फ्लड हिट एरिया में तो ऐसे ही ब्रिज के बह जाने की संभावना रहती है, लेकिन ब्रिज ऐसा बनाया जाए कि ना बहे उसमें।
हम्म। हम्म।
अब लोहा का ब्रिज सुनते हैं बह जा रहा है, कई एक जगह उन्होंने ब्रिज का पूरा लिस्ट दिया है, चौदह पंद्रह ब्रिज का लिस्ट दिया, आज भी सुनते हैं कोई ब्रिज गिर गया है।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
तो डेली हर पर डे ब्रिज गिर रहा है, कितना बड़ा ये लॉस हो रहा है एक्सचेकर का, कितना बड़ा ड्रेन है ये। एक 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 शर्मसार तो होने से क्या हो जाएगा, मेन जो इतन एक ब्रिज को बनाने में कितना कॉस्ट लगता है और कितना टाइम लगता है, उसको इस तरीके से नहीं बनाया गया और कैसे बनाया गया, सब ब्रिज एक तरफ से धराशायी हो रहे हैं।
हम्म, बिहार भी शर्मसार हो रहा है। जी। हम्म। हम्म।
या तो रख रखाव है या क्वालिटी कंट्रोल सिस्टम नहीं हुआ।
बिल्कुल।
साथ साथ जो नेक्सस जो एक फॉर्म कर गया है इंजीनियर और कंट्रैक्टर के बीच में, ये भी एक बहुत बड़ा चीज इसमें आया होगा।
हम्म। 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 जी।
और गवर्नेंस जहां पर है, गवर्नेंस में प्योरिटी आनी चाहिए।
हम्म।
सरकार सेंटर की हो या केंद्र की सरकार, एपेक्स पर बिल्कुल सही है, एपेक्स पर सही होने से तो नहीं सही हो जाएगा ना।
हम्म।
नीचे जो डाउन द लाइन है वहां पर की जो घटनाएं हैं, ना खाऊंगा ना खाने दूंगा वाली बात अगर हो जाए तब ना, वो तो हो ही नहीं रहा।
हम्म। हम्म।
वो अगर
हम्म, खा भी रहे हैं और खाने भी दे रहे हैं।
साहब सिक्योरिटी डिपॉजिट के लिए हम हाई कोर्ट में केस करते हैं जाकर के।
जी।
ठेकेदार आता कहता है मेरा सुरक्षा सिक्योरिटी डिपॉजिट नहीं मिला है, फिर अगर वो दे देता है वहाँ तो मिल जाता है पैसा उसको।
हम्म, हम्म।
और जो लोग थोड़ा सा ईमान वाला है कि भाई सिक्योरिटी डिपॉजिट मेरा अपना डिपॉजिट है, हम कहाँ से दें पैसा इसमें, वो लड़ता है तो हाई कोर्ट में पाँच छः साल लटकता है केस उसका, लटकता है, होता है ऑर्डर या नहीं होता है।
हम्म। बिल्कुल, जी, जी, जी। हम्म, हम्म। हम्म।
एक समय था कंट्रैक्टर काम करते थे, सब कुछ हो गया, फाइनल हो गया, बिल बन गया, चेक बनने गया, वहाँ पर हर एक जगह पेमेंट देना पड़ता है, नहीं दिया, उसने कहा साहब इतना करप्शन, हम जाके हाई कोर्ट में केस करेंगे।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
हाई कोर्ट में केस करने से शुरू में तो बीच में हो रहा एडमिटेड ड्यूज पर ऑर्डर हो रहा था, बाद में कहा कि नहीं आप ट्राइब्यूनल में जाइए, वहाँ निगोशिएशन करिए।
हम्म, हम्म।
अब ट्राइब्यूनल की जो हालत, कभी जज रहेंगे कभी नहीं रहेंगे, और रहेंगे भी तो छः साल लगेगा ऑर्डर होने में।
हम्म।
आदमी क्या करे, छः साल वहाँ जाकर वकीलों के पीछे खर्च करे कि कुछ ले दे के पैसा निकलवावे, अगर कोई आदमी उस जगह पर है तो क्या करे।
हम्म। हम्म।
सिर्फ सिस्टम ऐसा बनाइए कि ईमानदार लोग सर्वाइव करे, क्वालिटी की जो पढ़े लिखे लोग हैं सर्वाइव करें।
जी। हम्म।
पहले तो इंजीनियर लोग आते थे कंट्रैक्टर में, बड़े बड़े पढ़े लिखे लोग आते थे, अच्छी अच्छी कंपनियां उसमें आती थी।
हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल, जी, जी, जी। हम्म।
अच्छी कंपनियां जो काम ले रही हैं बिहार में, वो सब पेटी कंट्रैक्ट बांट देती है, ऊपर कुछ काम करती हैं, बाकी जैसे काम वो कास्टिंग हुआ, सॉइल फिलिंग हुआ, ये सारा काम यहाँ के पेटी कंट्रैक्टर को बांट देती है और उनको जस तस अपना करके सारा काम तो वहीं से गड़बड़ा रहा है।
हम्म। हम्म। जी। हम्म, हम्म, हम्म।
चाहे बड़ी बिल्डिंग बने, बड़े पुल बने, जब तक क्वालिटी कंट्रोल नहीं होगा और शुचिता नहीं पालन की जाएगी कंट्रैक्ट सिस्टम में, कंट्रैक्टर जिसको आप रोज कंट्रैक्टर पर कंट्रैक्टर पर कार्रवाई करके क्या करिएगा?
जी। हम्म। हम्म, हम्म। अच्छा, याचिका में याचिकाकर्ता ने भी वकील साहब दो मांग रख दी है कोर्ट के सामने, क्या है वो दोनों मांगे?
कंट्रैक्टर तो वो मांग रखा है कि इसकी जांच हो तरीके से, क्योंकि बिहार एक गरीब राज्य है और तो एक वो उसमें यह भी कहा कि फंडामेंटल राइट है लोगों का कि शेल्टर, चूंकि बाढ़ में शेल्टर मिलता है ब्रिज होने से, रोड होने से, वह अगर नहीं मिलेगा तो जो आर्टिकल 21 है राइट टू लाइफ, वो डिस्टर्ब होगा बिहार।
जी, जी। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म। हम्म।
अब देखिए इन जनरल जो बिहार के लोग हैं उनका तो लाइफ डिस्टर्ब होगा ही होगा।
जी। बिल्कुल। अच्छा, कोई कमेटी बनाने की भी गुहार लगाई।
बिल्कुल। कुछ कमेटी बनाएगा। देखिए एक बड़ा सुंदर कहानी था, एक राजा था, उसके दूध में कोई पानी मिला देता था, तो उसने कहा कि एक इंस्पेक्टर हम अपॉइंट कर देते हैं।
जी। हम्म। हम्म।
उस इंस्पेक्टर ने कहा कि इस दूध में थोड़ा सा हमको भी ला के देना, उतना पानी और बढ़ा देना।
अच्छा।
फिर इंस्पेक्टर ने कहा कि इंस्पेक्टर ठीक, उसके ऊपर एक अफसर और रख देते हैं, और रख दिया तो उसने कहा थोड़ा हम दूध हमको भी दे देना, थोड़ा और पानी बढ़ा देना।
जी। हाँ, हाँ। हम्म।
कुछ दिन बाद संख्या तो बढ़ गई वो पदाधिकारी की, लेकिन इंस्पेक्टर राजा केवल पानी मिल रहा था पीने के लिए।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो वो स्थिति हो जाएगी।
हम्म।
वहाँ सिस्टम, मैंने जो कहा कि जो सिस्टम डिजिटाइजेशन होना चाहिए, इसका सिस्टम में ह्यूमन इंटरफेरेंस कम होना चाहिए और लोग चाहे भी तो बेईमानी ना कर पाए,
हम्म, हम्म। हम्म। चाहे भी तो बेईमानी नहीं कर पाए।
वो सिस्टम की जरूरत है। यहाँ आप लोगों पर भरोसा मत करिए, लोगों को भरोसा करिएगा तो यही हाल होगा जो अभी हो रहा है।
जी, जी। हम्म। जो हो रहा है।
नीतीश कुमार तो अपने मुख्यमंत्री तो शुचिता वाले आदमी है, वो तो गलत नहीं है, फिर क्यों हो रहा है गलत काम?
धड़ल्ले से से पुल गिर रहे हैं। जी, जी। बिल्कुल, बिल्कुल। हम्म।
तो गलत काम हो रहा है इसलिए कि सिस्टम क्या करेंगे, वो आदमी से ही काम लेंगे ना, आदमी का जो हालत है वो करेगा ही करेगा।
हम्म। हम्म।
सिस्टम आज सेवा का अधिकार बिहार में आया, सक्सेसफुल है।
हम्म। जी।
सक्सेसफुल कैसे हो गया वो?
हम्म।
कहीं ना कहीं विल था, इंटेंशन था, तो वो जब हो सकता है सही तो ये भी सही हो सकता है।
बिल्कुल। तो ये भी सही हो सकता है। अच्छा, हम आपसे ये भी जानना चाहेंगे कि अपनी याचिका में याचिकाकर्ता ने ये भी कहा है कि जितने भी कमजोर पुल हैं आप उनको ध्वस्त कर दीजिए। आपको क्या लगता है ये मांग जो है याचिकाकर्ता की, ये जो मांग है वो कितनी जायज है? क्या वाकई में ध्वस्त कर देना चाहिए तमाम कमजोर पुल को?
देखिए, तो गिरते हुए पुलों को हम शुक्रगुजार हैं कि वो गिरे लेकिन कोई आदमी नहीं मरा, कोई कोई एक्सीडेंट नहीं हुआ।
जी। बिल्कुल, ये बड़ी बात।
जितने भी ब्रिज गिरे अभी तक एक भी हताहत होने का सुने हैं कि एक लेबर मरा है जहाँ तहाँ बनते हुए ब्रिज में हुआ था, लेबर गिरा, कुछ लोग घायल हुए, सब सुने हैं, लेकिन कहीं कोई ट्रक बस गाड़ियाँ उसके ऊपर से नहीं गिरी हैं अभी तक।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म।
यही ये बहुत बड़ा हम ब्रिज के ऊपर शुक्रगुजार हैं कि भगवान का आशीर्वाद बिहार को प्राप्त है।
हम्म।
तो यह बात जरूर है कि जो पुल गिरने वाले हैं सबका क्वालिटी कंट्रोल सिस्टम जांच हो, जो गिरने वाले हैं तोड़ के फिर से बनाया जाए।
हम्म।
बिहार का तो जो होगा, जो
हम्म। तमाम कमजोर पुल को ध्वस्त कर देना चाहिए।
जो जो खजाना का जो हालत होगा वो तो बिहार तो कोई अमीर राज्य तो है नहीं, गरीब राज्य है।
जी, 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 जी।
विशेष राज्य का पैकेज, विशेष दर्जा इसका शुरू से इसका मांग रहा है।
हम्म, हम्म।
बिहार की स्थिति ऐसा नहीं कि हम लोग छिपी हुई है, हम लोग को भी पता है ये चीज़।
हम्म।
इसके बावजूद भी इस ढंग के लोग क्यों फल फल फूल रहे हैं?
हम्म।
ये जो कंट्रैक्ट सिस्टम है, कंट्रैक्ट सिस्टम में कंट्रैक्टर तो रिसीविंग एंड पर है, जो लोग उस गुल बगीचा के जो फूल के सुगंध सूंघने वाले लोग हैं वो तो दूसरे लोग सब बैठे हुए हैं।
जी। हम्म।
इन इस सिस्टम को, इस नेक्सस को ब्रेक शुरू में कुछ दिन किया गया था, अब ब्रेक नहीं हो रहा है, काफी फल फूल रहा है।
हम्म। हम्म।
इसी कारण से इस सारे ब्रिज की हालत है। मैंने जो कुछ दिन पहले कहा था कि ब्रिज की हालत क्यों है, तो कंट्रैक्टर लोग आता था, जो थोड़ा स्टैंडर्डाइज कंट्रैक्टर, तो दिक्कत जब होती थी वो आके बताता था कि क्या क्या है।
हम्म। हम्म। जी, जी, जी।
हम लोग को सुन के आश्चर्य लगता है कि ये सब भी हो रहा है क्या कहीं पर।
हम्म।
तो जब ये सिस्टम सही नहीं होगा तो कंट्रैक्टर वैसे ही पैदा लेंगे।
हम्म। हम्म।
देखे ना, पेपर लीक होकर एग्जाम हो रहा है, कौन कौन पढ़ेंगे तो पेपर लीक से एग्जाम होगा तो कैसे विद्यार्थी आएंगे।
हम्म।
और Supreme Court ने कमेंट सही किया ना, इस कल्पना कीजिएगा ऐसे लोग डॉक्टर हो जाएंगे तो क्या होगा, तो डॉक्टर होंगे तो क्या होगा, ऐसे लोग इंजीनियर होंगे तो क्या होगा, यही पुल गिरेगा।
जी। तो क्या होगा? जी। जी। तो क्या होगा? बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
तो ये स्थिति जो हो रही है कहीं ना कहीं इसमें गंभीरता सोचने की जरूरत है।
जी।
घटना तो बहुत बड़ी है, खजाना का समझिए ड्रेन आउट हो जाएगा।
हम्म। ड्रेन आउट हो रहा है, बिल्कुल, बिल्कुल, जी।
पुल तोड़ना और इतना पुल, एक पुल बनाने में कितना मेहनत लगता है।
हम्म, हम्म, हम्म।
हम जो कॉस्टिंग, चूंकि हम कॉन्ट्रैक्ट का बराबर हम केस करते हैं, हमको पता है कितनी कॉस्टिंग लगेगी, इसमें बहुत मेहनत लगता है, लेकिन बखूबी काम तरीके से नहीं हो रहा है, इसमें कोई दिक्कत कहने में दिक्कत नहीं है।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म।
अंग्रेज हावड़ा ब्रिज आज तक नहीं गिरा, कोइलवर पुल हाल तक सही था, अंग्रेज समय में कैसे पुल बन रहा था, आज पुल क्यों गिर रहा है?
हम्म। हम्म।
उसमें तो टेक्नोलॉजी भी बहुत नहीं थी, आज टेक्नोलॉजी अभी बहुत ज़्यादा है आपके पास।
जी। हम्म।
इतना फ्लाईओवर पटना बना, डर तो फ्लाईओवर पर भी लोग को लगेगा जो हालत है।
हम्म। अच्छा, हम आपसे ये भी समझना चाहेंगे वकील साहब कि अब कई ठेकेदार भी घेरे में आ गए हैं, और कहा जा रहा है कि अगर इनकी संलिप्तता पाई गई, अगर कोई मामला सामने आता है तो फिर इनके ऊपर कार्रवाई होगी। क्या कार्रवाई हो सकती है?
देखिए, कार्रवाई तो ऑर्गेनाइज, अब तो नया जो कानून बना है भारतीय न्याय संहिता में, उसमें सेक्शन 111 में ऑर्गेनाइज क्राइम हो गया और पाँच पाँच साल से लेकर आजीवन सजा, कारावास तक सजा है, और हथकड़ी लगने की सजा है, सब कुछ है।
जी। हम्म। सजा? हम्म। हम्म।
लेकिन ये समस्या का समाधान नहीं होगा, सजा समाधान नहीं है, समाधान होगा गवर्नेंस को सही करना होगा, ये मेरा कहना है।
हम्म। हम्म। चलिए, तो सुना आपने क्या कुछ कहा है वकील साहब ने। देखिए, तफसील से हम लोगों ने चर्चा की है, तो फिर ये पूरी बातचीत आपको कैसी लगी है कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा। तो ऐसे तमाम अपडेट्स के लिए ऐसे ही हमारे साथ बने रहिएगा और देखते रहिएगा Live Cities. बहुत शुक्रिया।